हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है Ashokskitchen hindi channel में। अब ये जो ब्रेड का Chinese फ्लेवर का नाश्ता है, ये बच्चे हों या बड़े हों सबको बहुत पसंद आता है। आप सुबह नाश्ते में बना सकते हैं, टिफ़िन में लगा सकते हैं और इसको इवनिंग Snacks में चाय के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया नाश्ता है। चलिए दोस्तों, इसको फटाफट देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। यहाँ पे हमने तीन शिमला लिए हैं, छः सात कलियाँ लहसुन की ली हैं, तीन हरी मिर्चें ली हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और दो प्याज लिए हैं। अब हम आधी शिमला मिर्च को चॉप करेंगे और आधी क्यूब्स में काट लेंगे। आधी प्याज को क्यूब्स में काट लिया है और आधे प्याज को चॉप कर लिया है। हरी मिर्चों को बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है, लहसुन अदरक को बारीक काट लिया है। यहाँ पे एक चम्मच ले रहे हैं कॉर्नफ्लावर, इसमें दो तीन चम्मच पानी डाल करके इसका एक घोल यानी कि स्लरी बना करके रख लेते हैं। जब स्लरी को हम इस रेसिपी में ऐड करेंगे तब इसको हम फिर से चला लेंगे। यहाँ पे हमने पाँच स्लाइसेस ब्रेड के लिए हैं और अब इस ब्रेड को हम टोस्ट कर लेते हैं। तो कढ़ाई या पैन में आप तेल लगा दें थोड़ा सा और उसके बाद मीडियम फ्लेम पर ब्रेड का टोस्ट तैयार कर लें, यानी ब्रेड को सेक लें। ये काम आप अवन वगैरह में भी कर सकते हैं। जब एक तरफ से हल्का सुनहरा हो जाए उसको पलट दें और दूसरी तरफ से भी इसको सेक लें। दूसरी तरफ से भी हल्का सा तेल अप्लाई कर दें। तो ब्रेड को हमने दोनों तरफ से टोस्ट कर लिया है, सेक लिया है। अब इस ब्रेड को हम कट कर लेते हैं। इस ब्रेड को हम चौकोर पीसेस में कट कर लेते हैं। देखिए, ब्रेड को हमने यहाँ पर सारे कट कर लिए हैं। आप चाहें तो इसके किनारे भी ट्रिम कर सकते हैं। यहाँ पे कढ़ाई में एक चम्मच तेल लिया है। अब इसमें हम ये बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक डाल देते हैं और इसमें हरी मिर्चें भी डाल देते हैं। इसको थोड़ी देर के लिए सौते करते हैं।
ठीक है, थोड़ा सा सौते कर लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। अब इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। इसको भी थोड़ी देर के लिए, लगभग एक मिनट के लिए सौते कर लेते हैं। देखिए सौते हो गया है। अब इसमें डाल देंगे ये प्याज के क्यूब्स और इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च के क्यूब्स। इसको भी एक मिनट के लिए सौते कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब इसमें हम डालेंगे सॉसेस। यहाँ पे एक टेबल स्पून सफ़ेद सिरका, विनेगर, एक tablespoon dark soya sauce, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। यहाँ पे कलर के लिए डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इसमें बहुत अच्छा कलर आएगा। एक चम्मच red chilli paste, red chilli sauce और ये डाल रहे हैं एक चम्मच टोमेटो सॉस। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप के करीब पानी। ये रेसिपी ड्राई ही बनती है तो पानी आप ज़्यादा ऐड ना करें। दोस्तों, अब ये स्लरी डाल देंगे जो कॉर्नफ्लावर का हमने घोल बनाया था। एक बार फिर से चला दें क्योंकि कॉर्नफ्लावर सेटल हो जाता है बॉटम में। इसको डाल दें चला करके और तुरंत ही इसको मिक्स कर लें अच्छे से। एक बॉयल आने के बाद इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। सॉसेज में भी नमक होते हैं तो आप उसी हिसाब से डालें, थोड़ा कम ही डालें नमक। इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से।
और अब इसमें हम ब्रेड डाल दें। ब्रेड डालते हैं हमने फ्लेम को बंद कर दिया है यहाँ पर। अब इसे अच्छे से बस मिक्स कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम प्लेटिंग करके निकाल लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा Tasty बना है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और झटपट बन जाता है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा और Like करें, Share करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके घंटी को दबा दें ऐसे ही वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। मिलते हैं दोस्तों एक और वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।